चलिए अब हम अपनी वीडियो सीरीज में आगे बढ़ते हैं और आज भी हम कुछ Abiotic Components यानी अजैविक घटकों के बारे में जानेंगे तथा उनका क्या प्रभाव होता है मुख्यतः पौधों में, उनके बारे में हम जानने वाले हैं। तो आज हम जानने वाले हैं frost, बोले तो पाला, ठीक है ना, हिंदी में क्या बोलते हैं इसको, पाला या तुषार, इसको तुषार भी बोल सकते हैं कि पाले का क्या फ़र्क होता है Primary Producers पर, ठीक है, यानी कि पौधों पर क्या फ़र्क होता है। तो मोस्ट ऑफ the cases में इसका जो फ़र्क पड़ता है पौधों पे वो निगेटिव होता है, नकारात्मक होता है। तो पहली चीज़ सॉइल moisture, यानी कि जो, अ, मिट्टी में जो वो होती है, ठीक है ना, नमी होती है, उसको क्या करता है, जमा देता है, ठीक है। तो इससे क्या होता है, अब पौधों को वो नमी मिलेगी ही नहीं क्योंकि वो जम चुकी है, बर्फ़ में बदल चुकी है। एक तो ये इफेक्ट डालता है। दूसरा, तो ऐसे में क्या होता है कि मान लो अगर मिट्टी में तो वो जमा हुआ है, मिट्टी का जो moisture है यानी कि जो नमी है वो जमी है, ठीक है ना, बर्फ़ के फॉर्मेट में है, और उसी केस में अगर धूप आने आने लगी बड़ी तेज से, तो यानी कि अगर वाष्पोत्सर्जन होने लगा काफ़ी तेज़ी से क्योंकि धूप है, तो ऐसे में क्या होगा, पौधा मर जाएगा, क्योंकि जो roots होंगी वो moisture की सप्लाई नहीं कर पाएंगे, क्योंकि जो moisture है यानी नमी है वो बर्फ़ में बदली हुई है मिट्टी में, उस वक्त वो पिघली नहीं है। और अगर उसी टाइम पे अगर transpiration यानी वाष्पोत्सर्जन ज़्यादा होने लगता है तो वो पौधा मर जाएगा। एक चीज़ और होती है कि जब पाला बहुत ज़्यादा पड़ता है तो जो कोशिकाओं के बीच में जो स्पेस, स्पेस होता है, ठीक है ना, अंतरकोश की जो जगह होती है, स्पेस, स्पेस छूटा होता है, वहाँ पर भी जो क्या होता है, जम जाता है। वहाँ पे जो भी लिक्विड Components होते हैं, पानी होता है, वो क्या होता है, जम जाता है, जिससे क्या होता है, वहाँ, नमक की जो सॉल्ट होता है उसकी कंसंट्रेशन बढ़ जाती है और पौधे मर जाते हैं। कैसे, dehydration of cell से। कुल मिला के जब भी पाला पड़ेगा तो उसका मोस्ट ऑफ the case में निगेटिव इम्पैक्ट होता है। एक तो सॉइल यानी मिट्टी पे जो moisture होता है वो जम जाता है, साथ में जो intercellular space होता है, अंतरकोश की जो हमारी जगह खाली पड़ी होती है जहाँ पे वाटर मॉलिक्यूल्स होते हैं वो भी जम जाते हैं, जिससे क्या होता है कि सॉल्ट जो नमक होता है उसका कंसंट्रेशन बढ़ेगा और कोशिकाओं का dehydration हो जाएगा, वो भी मर जाएंगी। आगे हम समझते हैं और क्या-क्या फ़र्क पड़ता है। जब भी पाला पड़ता है ना तो मोस्ट ऑफ the case में ये बीमारी की पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है, ज़रूरी नहीं हो लेकिन पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है, canker formation. कुछ आपने पौधों में ये ऐसा कुछ देखा होगा या फलों में ये जो चीज़ें आपने देखी होंगी, ये चित्तीदार ये जो नया स्ट्रक्चर दिख रहा है तो इसको बोलते हैं canker. तो इसकी पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है पाला पड़ने से। वैसे ये है का canker, ये बेसिकली इस वजह से होता है, कुछ कवक, bacteria, virus की वजह से ये होता है, लेकिन पाला पड़ने से इसकी पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है, ठीक है। तो आपने देखा जो पाले का जो इफेक्ट पड़ता है Primary Producer पे वो मुख्यतः निगेटिव होता है। आगे हम बढ़ते हैं, बर्फ़ की बात करें बर्फ़ क्या होता है, इसका इफेक्ट थोड़ा पॉजिटिव होता है। जैसे कि जब बर्फ़ गिरती है ना तो वो एक ब्लैंकेट, एक कंबल की तरह काम करती है, जिससे कि और ज़्यादा तापमान नीचे की ओर नहीं गिरता है, ठीक है ना। तो snow act as a blanket prevents a further drop in temperature. अगर आप कहीं बर्फ़ गिर जाए तो ऊपर तो आप काफ़ी ठंडा होगा, लेकिन निचले स्तर पर वो ब्लैंकेट की तरह काम करेगा, ठीक है। तो जिससे क्या होता है, जो बीज होते हैं जो आपका मान लो उसमें बोए गए हैं जाके, तो बहुत ज़्यादा वो मतलब ठंड का असर उनमें नहीं होता है। तो यहाँ पे एक सकारात्मक होता है। जैसे आपने देखा होगा ना कि जब बहुत ज़्यादा ठंड होती है तो झील का ऊपर की सतह का जो हमारी बर्फ़ जम जाती है, लेकिन नीचे क्या होता है, पानी बचा रहता है, यानी कि भी वहाँ नहीं जमता है, यहाँ मछलियाँ ज़िंदा रह सकती हैं। तो ये क्या हो रहा है, यहाँ ये बर्फ़ ब्लैंकेट की तरह काम कर रही है, ठीक है ना। तो यहाँ पे ये जीवित बचे हुए हैं। कभी-कभी क्या होता है कि एक्यूमुलेशन ऑफ स्नो, अब मान लो बर्फ़ पत्तियाँ बड़ी-बड़ी हैं, बर्फ़ गिर गई तो क्या होगा कि पत्तियाँ टूट जाएंगी, हो सकता है तने भी टूट, उसके जो तने हैं, ब्रांचेस हैं, वो भी टूट जाएं। तो ये एक इफेक्ट नेगेटिव देखा जा सकता है। तो बर्फ़ का आपने देखा ना कि पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों इफेक्ट हो सकते हैं। बर्फ़ पहला तो मुख्यतः ब्लैंकेट की तरह काम करती है, ठीक है, तो जिससे क्या होता है कि ज़्यादा टेम्परेचर नहीं गिरने पाता, पाता है, जिससे कि जो हमारे छोटे-छोटे पौधे हैं या फिर बात करें कि बीज जो बोए गए हैं वो बच जाते हैं अधिक ठंड और frost के, के प्रभाव से। और दूसरा होता है कि अगर ज़्यादा बर्फ़ गिर जाए तो उसके तने और पत्तियाँ, उसकी ब्रांचेस यानी डालें टूट सकती हैं। तो चलिए ये था इतना ही। आगे हम बात करने वाले हैं biotic Components के बारे में।